Economic moat एक एडवांटेज है, डिस्टिंक्ट एडवांटेज है, जो कि आपके बिजनेस के प्रॉफिट मार्जिन और मार्केट शेयर को प्रोटेक्ट करता है। मैं एक एग्जांपल देकर आपको समझाता हूँ मोट क्या होता है। जब मैं कॉलेज में था तो वहाँ पर एक चाय की दुकान थी और उस चाय की दुकान का वो जो लोकेशन था, वो लोकेशन उसके लिए मोट था। अगर वो चाय का दुकान कहीं और खोल देता, उस बंदे ने अगर चाय का दुकान कहीं और खोला हुआ रहता, तो वो एक्चुअली वो मोट की तरह काम नहीं करता। बेसिकली उस लोकेशन ने उसके लिए मोट की तरह काम किया। एक और एग्जांपल मैं देता हूँ, एक चाउमीन स्टॉल हुआ करता था, वहाँ पर वो बंदा क्या करता था, एक चटनी बनाया करता था जो कि आसपास के चाउमीन स्टॉल नहीं बनाया करते थे। तो ऐसे में उसकी चाउमीन की टेस्ट बहुत लाजवाब हो जाती थी और मैं और मैं कुछ मेरे कुछ और दोस्त भी वहीं जाकर खाते थे और फिर धीरे धीरे कर कर वहाँ पर भीड़ इकट्ठा होने लगे थे और उसकी चाउमीन स्टॉल अच्छी चलने लगी थी। बट क्या हुआ, एक साल के बाद वो जो मोट था, जो कि चटनी था वहाँ पर, वो दूसरे को भी पता चल गया था वो रेसिपी आसपास के चाउमीन स्टॉल वाले को। तो क्या हुआ कि जो शेयर, मार्केट शेयर उसने कैप्चर करके रखा था, अब वो डिस्ट्रीब्यूट हो चुका था और दूसरे बंदे भी उसकी रेसिपी को जान गए थे। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं मोट नैरो हो गया, थिन हो गया। तो बेसिकली जो economic moat आपको कंपनी में देखना है, आपको जो स्टॉक पर देखना है कि वह मोट जो है वो नैरो ना हो, वो थिन ना हो और वो ड्यूरेबल हो, ताकि पाँच साल दस साल तक वो चलता रहे। आप कैसल देखते होंगे तो कैसल के अराउंड वाटर होती थी। बेसिकली ये वाटर का काम होता था डिफेंस की तरह एक्ट करना, दुश्मनों से उस कैसल को प्रोटेक्ट करके रखना। तो ये जो वाटर है यहाँ पर ये मोट कहलाता है, एक डिफेंस, एक कॉम्पिटिटिव एज या Competitve Advantage. Economic moat का मतलब होता है Competitve Advantage. आप, आपके बिजनेस में क्या ऐसा एज है जो कि दूसरों की बिजनेस से अगर कंपेयर किया जाए तो आपका बिजनेस एक डिफेंस के तौर पर काम करता है, जहां पर आप अपने प्रॉफिट मार्जिन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। और यहां पर बात करेंगे हम डिफरेंट टाइप्स के economic moat के बारे में और देखेंगे कि आप यहां पर कैसे एक बढ़िया economic moat अपने बिजनेस में डेवलप कर सकते हो और एज एन इन्वेस्टर आप ऐसे बिजनेस को ढूंढ सकते हो जिसमें एक economic moat का एडवांटेज होता है। तो सबसे पहला जो आता है economic moat का टाइप, वो होता है ब्रांड। आप, मैं इसके बारे में डिटेल से भी एक्सप्लेन करूंगा हर एक पॉइंट को। तो brand, regulatory licenses, patents and copyrights, cost advantage, switching cost, network effect, large distribution effect. तो सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रांड के बारे में। तो ब्रांड में सबसे पहले अगर प्रेशर कुकर की बात करें तो सबसे पहला नाम आता है टीटीके प्रेस्टीज। और जब मैं बात करता हूं कुछ बंदों से और मैं पूछता हूं कि आपको सबसे बढ़िया ब्रांड कौन सा लगता है प्रेशर कुकर में, तो वो बोलते हैं प्रेस्टीज। और मैं पूछता हूँ ऐसा क्यों प्रेस्टीज, तो बोलते हैं कि शायद वो ब्लास्ट करने का उन्हें खतरा रहता है कि कोई और ब्रांड की कुकर्स, अगर ऑर्डिनरी कुकर हो और ऐसे कंपनी के बारे में जो वो नहीं जानते, मैं भी वो ब्लास्ट कर जाए। तो एक तरह का आप देख सकते हो कि यहाँ पर साइकोलॉजिकल इफेक्ट क्रिएट हो रहा है ब्रांड के द्वारा। और ब्रांड के मामले में अगर प्रेशर कुकर की बात करें तो 10 लाख रुपए 2009 में बन जाते हैं 7 करोड़ 2019 में। तो ये होता है एक ब्रांड पावर। ब्रांड पावर के मामले में आप देखना चाहो तो और भी आप ब्रांड देख सकते हो, नेस्ले भी होगा एक ब्रांड, क्योंकि आप ब्रांड एक बार आप यूज़ करने लगते हो तो आप उसे स्विच नहीं करना चाहते हो। तो उसके बारे में भी हम देखेंगे आगे में कि क्या स्विचिंग कॉस्ट होता क्या है और किस तरह से जो यूज़र्स होते हैं, कस्टमर्स होते हैं, वो दूसरे ब्रांड की तरफ स्विच नहीं करना चाहते हैं। दूसरा जो ब्रांड निकल कर आ रहा है यहाँ पर नेस्ले। नेस्ले की आप देख सकते हो क्या प्रोडक्ट वैरायटीज है, प्रोडक्ट कैटलॉग है। किटकैट से लेकर के मंच से लेकर के मिल्की बार, ये सब हम खाया करते थे और अभी भी खाते हैं और बहुत मज़ा आता है इन्हें खाने में। तो बेसिकली आप देखो कि आप कभी भी बाजार में कुछ चॉकलेट लेने जाते हो तो आप हमेशा किटकैट या मंच का ही नाम लेते हो। ये दो तीन जो चॉकलेट्स है वो पूरे मार्केट शेयर ऑफ इंडिया के मार्केट शेयर को कैप्चर करके रखे हुए हैं। इसके अलावा आप देखो तो ये कॉफ़ीज़ और भी बहुत तरह के डिफरेंट प्रोडक्ट कैटेगरीज पर ये काम करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि मैगी जो कि एक नेस्ले का ही ब्रांड है, तो बेसिकली आप कभी भी नूडल्स लेने जाते हो और आप बात करते हो तो मैगी ही जुबान पर आती है। बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो कि ब्रांड बिल्ड करने में लग जाते हैं, एडवर्टीजमेंट से लेकर के गुड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स। तो ब्रांड जो है बेसिकली आपका एक यहाँ पर economic moat की तरह काम करता है। चलिए बढ़ते हैं आगे और दूसरे economic moat के बारे में जानते हैं वो क्या है। रेगुलेटरी लाइसेंस। तो यहाँ पर बेसिकली टाइट रेगुलेशंस और रेगुलेटरी लाइसेंस होने के कारण यहाँ पर एंट्री बैरियर हो जाता है बिजनेस का बहुत टफ। गवर्नमेंट कुछ ही कंपनीज को यहाँ पर काम करने देती है। एक अच्छा सा एग्जाम्पल अगर हम लेंगे तो उसका नाम है, हम अपने पैसे को बैंक में स्टोर करते हैं तो बेसिकली बैंक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म पर हमारे पैसे को रखता है। तो सिमिलरली जब हम शेयर्स परचेज करते हैं तो शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म पर रखने वाला जो डिपॉजिटरी है वो दो ही डिपॉजिटरी अभी तक अवेलेबल है जिसे गवर्नमेंट ने परमिशन दी है, वो है C D S L and N S D L। तो जीरोधा की जो भी आप शेयर्स बाय करते हो और डिलीवरी में लेते हो तो वो सी डी एस एल पर स्टोर होती है, क्योंकि जीरोधा ने सी डी एस एल के साथ टाई अप लिया हुआ है। आप ऐसा कहो कि सी डी एस एल का बेसिकली कुछ काम नहीं है, आपके जितने भी ब्रोकर्स है जीरोधा से लेकर के अपस्टॉक से लेकर के एलिस ब्लू, ये सारे मार्केटिंग कर रहे हैं, ये सारे क्लाइंट्स को ऑनबोर्ड करना चाह रहे हैं अपने मार्केटिंग एफर्ट से। सी डी एस एल बैकएंड में चुपचाप बैठा हुआ है, वो इन्हें कस्टमर ला कर दे रहे हैं, क्लाइंट्स ला कर दे रहे हैं, कस्टमर्स बाय कर रहे हैं शेयर और सी डी एस एल पर जाकर स्टोर हो जाते हैं वो शेयर। तो बेसिकली सी डी एस एल का बिजनेस बहुत लाजवाब है। तो एक तरह से यहाँ पर एक देखो कि मोनोपोली टाइप की बिजनेस यहाँ पर क्रिएट हो रही है रेगुलेटरी लाइसेंस के कारण। बहुत सारे एग्जाम्पल है जहाँ पर आपको ऐसे economic moat देखने के लिए मिल जाता है। स्विचिंग कॉस्ट या इसे कहें स्विचिंग बैरियर। तो बेसिकली ये वो कॉस्ट है जो कंज्यूमर को लगता है कभी भी ब्रांड, प्रोडक्ट या सर्विस स्विच करने पर। ऐसा मान के चल सकते हैं आप सपोज आप एक क्लाइंट हो और आप टीसीएस को कोई सॉफ्टवेयर बनाने के लिए देते हो या कोई सर्विस सीख करते हो टीसीएस से, और इतना जब बड़ा एप्लीकेशन बिल्ड हो जाता है तो आप ये नहीं चाहते हो कि मेरा जो प्रोजेक्ट है किसी और आईटी कंपनी के पास जाए, क्योंकि इसमें बहुत सारी दिक्कतें आएंगी, कोड से लेकर के पैसे से लेकर के बहुत सारी दिक्कतें आएंगी। तो बेसिकली क्लाइंट जो चाहता है कि ये प्रोजेक्ट हमेशा उसी क्लाइंट पर, उसी क्लाइंट के पास रहे। इसलिए आप देखते हो कि बहुत सारे जो प्रोजेक्ट है, सपोर्ट इन्हेंसमेंट प्रोजेक्ट जो चलती है आईटी कंपनीज में, वो लॉन्ग टर्म तक चलती है, क्योंकि क्लाइंट के पास है कि यहाँ पर स्विचिंग बैरियर, आप कहो तो साइकोलॉजिकल बैरियर या कॉस्ट बैरियर हो सकता है कि जब वो नए वेंडर के पास जाए, इन्फोसिस पास जाए, तो वो ज़्यादा चार्ज करे, और वो क्लाइंट नहीं चाहता कि अपनी स्मूथ बिजनेस जो फंक्शनैलिटी जो बिजनेस की उसके रन हो रही है वो उस पर कोई बाधा आए, तो बेसिकली वो स्विच नहीं करना चाहते। दूसरा जो एग्जाम्पल हम देखेंगे कैम्प्स, जो कि जिसकी शेयर प्राइस तेरह सौ लेकर के अट्ठारह सौ तक छू गई, टच कर गई छः मंथ के अंदर ही। तो कैम्स बेसिकली जितने भी म्यूचुअल फंड कंपनीज है, एएमसीज है, H D F C A M C हो या और कोई भी एएमसीज हो, उसके बैक एंड ऑपरेशंस को ये मैनेज करती है। अब कोई भी म्यूचुअल फंड कंपनी कोई और दूसरी तरफ नहीं जाना चाहेगा, स्विच नहीं करना चाहेगा, क्योंकि कोई भी अपना स्मूथ जो बिजनेस ऑपरेशन है, जो रन कर रहा है, जो कंफर्टेबली बिजनेस रन कर रहा है, वो उस पर कोई बैरियर नहीं या बाधा नहीं ला, लाना चाहता है। तो बेसिकली यहाँ पर एक एक तरह से आप देखो तो ये सब बिजनेस स्विचिंग कॉस्ट के कारण एक आपको एक बिजनेस एडवांटेज मिल जाता है उस पर्टिकुलर बिजनेस को। जेनरिक प्रोडक्ट्स की बात करें, मैं तो बेसिकली कोलगेट यूज़ करता हूँ और कोलगेट जब खत्म होता है तो फिर भी मैं कोलगेट ही परचेज करता हूँ। बट जब न्यूज़पेपर हो या कुछ और भी ब्रांड्स हो, जब आपको जहाँ पर स्विचिंग बैरियर बहुत कम दिखता है तो आप वहाँ पर स्विच कर जाते हो। तो कुछ ऐसे जेनरिक प्रोडक्ट्स भी है जो कि आप यूज़ करते हो लेकिन आपको पता नहीं चलता आप बार बार यूज़ कर रहे हो, बट आप उसको उस ब्रांड को ही हमेशा परचेज करते हो। ये बेसिकली एक बिजनेस मोड है जो कंपनी पे कैश इनफ्लो ला रहा है बार बार, क्योंकि आप उसे कैश दे रहे हो। तो एक बहुत एक बहुत एक अच्छा साइन है यहाँ पर, एक मोट की तरह ये काम करता है उस पर्टिकुलर बिजनेस के लिए। नेटवर्क इफेक्ट पर बात करते हैं तो एक भी ये भी एक तरह का economic moat है। ये कब होता है? व्हेन अ गुड और service becomes more valuable as more people use it. बात करते हैं सबसे पहले नौकरी डॉट कॉम इन्फो एज की तरफ। इन्फो एज नौकरी डॉट कॉम की आप यूआई देखो तो बहुत ही घटिया है, टेक्नोलॉजी के मामले में वो बेकार है, बट क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे रेज्यूमे पोस्ट हो रही है, रिक्रूटर्स वहाँ पर है, जॉब सीकर्स वहाँ पर है, बिजनेस बहुत अच्छा चलता है। आप हर बंदे से पूछो वो जॉब सीकर है, नौकरी डॉट कॉम का नेम वो पहले लेगा, क्योंकि उसे पता है कि वहाँ पर मैक्सिमम जॉब रिक्रूटर्स है। तो इस कारण से ये एक तरह से आप बोलो कि वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग भी हो जाती है, और ना कि उसका सर्विस अच्छा है इसलिए बंदे यूज़ कर रहे हैं उसे, बल्कि वहाँ पर बहुत सारे ज़्यादा लोग अवेलेबल है। तो बेसिकली एक नेटवर्क इफेक्ट है। और आप कोई और नेटवर्किंग साइट या तो मैसेजिंग ऐप नहीं यूज़ करते हैं, क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि व्हाट्सएप पर मेरे फ्रेंड्स ज़्यादा है। तो बेसिकली ये भी एक नेटवर्क इफेक्ट है। ट्विटर नहीं, ट्विटर पर भी बहुत सारे लोग अवेलेबल होते हैं, इसलिए हम डिफरेंट एक अलग कोई, जैसे कि अब एक कू ऐप के बारे में आ रहा था, तो बहुत सारे आपको स्विच करने में बहुत सारा टाइम लगेगा एक पर्टिकुलर नेटवर्क साइट की ओर। तो ये बेसिकली एक नेटवर्क इफेक्ट है, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा लोग अवेलेबल है, इसलिए वहाँ पर आप भी जाना पसंद करते हो, क्योंकि आपके फ्रेंड्स रिलेटिव वहीं पर है, इसलिए आप वहाँ पर जाना पसंद करते हो। इसके अलावा जो लास्ट जो है कॉस्ट इफेक्ट, बहुत सारे बिजनेस क्या होते हैं कि बल्क में अपने सेलर से रॉ मटेरियल्स या रीसेलिंग करने के लिए जो भी प्रोडक्ट परचेस करते हैं, और फिर वो जो बचता है मार्जिन वो कंज्यूमर को पास कर देते हैं in the form of discount. तो बेसिकली ये कॉस्ट इफेक्ट है, ये भी एक तरह का economic moat कहलाता है। ध्यान दीजिएगा, Warren Buffett economic moat को बहुत प्रेफर करते हैं, और economic moat का मतलब है Competitve Advantage. जैसा कि मैं एक चाउमीन वाला एग्जांपल दिया था आपको, वहां पर economic moat थिन होने लगा था, नैरो होने लगा था, ऐसे ही क्या होती है कि बहुत सारे बिजनेस की भी जो economic moat है वो नैरो होने लगती है। तो आपको यह ध्यान देना होगा आने वाले पाँच साल या दस साल तक किसका वो जो Competitve Advantage है, जो economic moat है, वो बरकरार रहेगा, वो थिक रहेगा, जिसके कारण शेयर प्राइस हमेशा ऊपर भागेगी। तो Warren Buffett इसको Durable Competitve Advantage का नाम देते हैं कि कंपनी जो, जो स्टॉक्स जो है वो एक एडवांटेज तो रखती है बाजार में, बट क्या वो ड्यूरेबल है कि ये, क्या वो जो economic moat है छः से आठ महीने के लिए है या हो सकता है वो पाँच से दस साल के लिए है। अगर ये ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए जो अगर ड्यूरेबल है Competitve Advantage और economic moat, तो आपको बहुत अच्छे रिटर्न ला कर दे सकती है। अब हम आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप पहचान सकते हो कि ये जो economic moat है वो ड्यूरेबल है या नहीं। बस ऐसे सिर्फ हम लोग थियोरेटिकली नहीं जानेंगे, कुछ फंडामेंटल्स है, कुछ रेशियोज है, उसकी मदद से हम जानेंगे कि ये कंपनी ड्यूरेबल है, पाँच से दस साल में हमें पैसा बनाकर देगी या नहीं देगी। मैं इस तरह की वीडियोस लाता रहूंगा। स्टॉक मार्केट से जुड़ी सारी वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलेगी। मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनीज मैं हमेशा तलाश करता रहता हूं, तो जरूर से जरूर आप सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और ऑल वाला बटन जरूर प्रेस कर देना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।